हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मेरा नाम anujkumar, बहुत स्वागत है आपका Shiksha Dham में। सबसे पहले अभी आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है तो शायद मुझे ना जानते हो, लेकिन जो इतने भी पुराने बच्चे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ों से मुझसे जुड़े हुए हैं। तो आप सभी अभी न्यू ट्वेल्थ पास आउट के आए हैं, तो कुछ जानकारी जो मुझे देनी थी वो मैं आपको देने जा रहा हूँ। ये बच्चे अभी एडमिशन लेंगे, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है। उनका syllabus रिवील हो गया है। अभी सीयूईटी के एग्ज़ाम डेट्स, क्या कट ऑफ जाएगा, कैसे जाएगा, इन सब की मैं डिस्कशन नहीं करूँगा। जो अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है कि आप new education policy के हिसाब से आपके syllabus को बता दिया गया है। उस syllabus में क्या-क्या चीज़ें हैं, कितने सब्जेक्ट्स हैं, हम उसकी बात करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे मैंने पीछे ज़्यादा वक्त आपका लेंगे नहीं हम, क्योंकि जो चीज़ें काम की बात है सिर्फ उस पर बात करेंगे। आपका देखिए ये बीकॉम ऑनर्स का है बेसिकली, और course structure based on national new education policy जो है उसके हिसाब से सेमेस्टर वन का। कुछ का मानना है कि सर सेमेस्टर चार साल का हो है, कुछ का मानना है तीन साल का। देखो जब तक कंफर्मेशन नहीं आता, मैक्सिमम तो पॉसिबिलिटी यही है कि चार साल का हो गया। एक सेमेस्टर में क्या सब्जेक्ट है, ये उन्होंने कोर सब्जेक्ट रखा है सर। कोर सब्जेक्ट का मतलब है ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, हर बच्चे के पास ये सब्जेक्ट होगा, कोर का मतलब ये है। मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड एप्लीकेशन एक ये सब्जेक्ट है। Business law, financial account, accounts तो आपके हर किसी में आएगा। Management principle and application syllabus के अंदर क्या-क्या कंटेंट होंगे ये अभी du ने रिवील नहीं किया, तो मैं भी नहीं बता सकता कि क्या-क्या डालेंगे वो, ठीक है ना। हाँ, लेकिन अकाउंट्स के अंदर काफ़ी टाइम से मैं अकाउंट्स पढ़ा रहा हूँ, आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं। तो अकाउंट्स के हिसाब से देखा जाए तो इसके अंदर काफ़ी सारे पॉइंट्स मैं बता हूँ, जैसे अकाउंट होगा, जो ऑन, जो पहले था लगभग वही रहेगा। और इसमें से जेनरिक इलेक्टिव में से कोई एक चूज करना है, जैसे इकोनॉमिक्स है तो new education policy का क्या था थॉट के हम सारे, कोई भी बच्चा कोई और भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है तो पढ़ सकता है। तो वैसे देखिए आप यहाँ पे क्या दे दिया उन्होंने, हिस्ट्री दे दिया, फिर उसके बाद फिर पॉलिटिकल भी दे दिया, आप पढ़ना चाहते हैं पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तीन तो सर कंपलसरी है, एक ये सब्जेक्ट भी होगा। अब कंपलसरी सब्जेक्ट एक ईवीएस आपको कंपलसरी मिलेगा, स्किल एनहांसमेंट्स, इसमें से भी कोई एक चूज करना है आपको। सब्जेक्ट के नाम कंटेंट पे मैं चर्चा नहीं करूँगा, और टोटल मिला के मैं कहूँ तो सेमेस्टर के अंदर आपके पास टोटली अगर मैं बात करता हूँ तो सर सेवन सब्जेक्ट हैं, जो कि मैं एक मानता हूँ कि आपके ऊपर थोड़ा सा बर्डन आ गया सर। सीए के अंदर भी चार सब्जेक्ट होते हैं, सीएस में भी इतने नहीं होते, बीकॉम तो अब बीकॉम मज़ेदार होने वाला है, मज़ेदार इन द सेंस के बाद बीकॉम होने वाला है। और ये सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं है ऐसा जहाँ पे सात सब्जेक्ट है, आप देखिए जाके अदर यूनिवर्सिटी में, कोलकाता यूनिवर्सिटी में मेरे पास बच्चे पढ़ते हैं वहाँ के, वहाँ भी सात सात आठ आठ सब्जेक्ट होते हैं एक सेमेस्टर में। तो के अकॉर्डिंग पूरा पेपर सिस्टम डिज़ाइन किया गया है। कहता है फॉर स्टूडेंट हु, अब इसके अंदर क्या मिलेगा, हिंदी इंग्लिश वो सारी चीज़ें बात की। तो मेरा यही बताना था, जो नए बच्चे हैं मोस्ट वेलकम आपका हमारे चैनल के ऊपर। और फिर ये न्यू syllabus है जो कि मैंने आपको दिखाया। Thank you so much.